प्रिय छात्रों नमस्कार। आइए आज हम पढ़ेंगे आलेख प्रश्नावली एक का पांचवा क्वेश्चन। पिछले क्लास में हमने चौथा तक कंप्लीट किए थे, उसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको 10th maths का प्लेलिस्ट मिल जाएगा या वीडियो के अंत में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, उसे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम नए वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं आलेख मतलब Graph कैसे बनाया जाता है। पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को आप जरूर देखें, क्योंकि उसमें आपको बहुत बेसिक चीज़ मिलेगा। ठीक, वो पार्ट वन है, उसमें चौथा तक मैं बताया हूँ। तो पांचवा क्वेश्चन क्या है देखिए, एक परिवार में पाँच सप्ताह तक उपयोग किए गए प्याज की मात्रा किलोग्राम में निम्न सारणी में दी गई है। मतलब एक परिवार है जिन्होंने पाँच सप्ताह तक उपयोग किए गए प्याज की मात्रा इस सारणी में दिया गया है। देखिए सप्ताह, पहला सप्ताह ठीक प्याज लगता है एक किलोग्राम, दूसरा सप्ताह प्याज लगता है दो किलोमीटर दो किलोग्राम, दूसरा सप्ताह प्याज लगता है दो किलोग्राम, तीसरा के लिए तीन, चौथा के लिए चार, पांचवा के लिए पाँच। अर्थात स्वतंत्र होगा कौन और परतंत्र होगा कौन। देखिए सप्ताह यहाँ पे एक है तो प्याज की मात्रा है, दूसरा सप्ताह में आप उपयोग करेंगे तो आपको दो किलोग्राम प्याज लगेगा। अर्थात यदि आप सप्ताह को बढ़ाते जाएंगे तो आपके प्याज की भी मात्रा बढ़ रहा है। तो सप्ताह को यदि आप कम करेंगे तो प्याज किसके ऊपर निर्भर है, सप्ताह के ऊपर निर्भर है। तो यहाँ पे सप्ताह क्या है, स्वतंत्र है, और प्याज की मात्रा क्या है, वो परतंत्र राशि है, क्योंकि सप्ताह के ऊपर वो डिपेंड करता है। तो हमें सप्ताह एवं प्याज की मात्रा के बीच एक आलेख खींचना है। तो चलिए खींच लेते हैं हम आलेख। ये हम ले लेते हैं वाई अक्ष और इसमें ले लेते हैं हम एक्स अक्ष। एक्स का मान एक से लेके सप्ताह की मात्रा को दिखाएंगे हम एक्स अक्ष में और प्याज की मात्रा को दिखाएंगे हम वाई अक्ष में। तो एक्स का मान होगा सप्ताह सप्ताह, ठीक इस तरह से ऐसे तीर का चिन्ह लगा देना, एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक एक दो तीन चार और ये पाँच। इसमें दिखा देना प्याज दो तीन चार और ये पाँच, एक दो तीन चार और ये पाँच। प्याज की मात्रा इसमें लिख लेना आप, प्याज की मात्रा ये इस दिखा देना वाई अक्ष में। तो वाई अक्ष में आप लिख लेना प्याज की मात्रा किलोग्राम में और एक्स अक्ष में लिख लेना आप सप्ताह को। यहाँ पे जीरो होता है, इस लाइन को मिटा सकते हो आप। चलिए पहला सप्ताह एक किलोग्राम, दूसरा सप्ताह दो किलोग्राम, अर्थात पहला सप्ताह और ये एक किलोग्राम, रेखा नहीं खींचिए, यहाँ पे एक बिंदु, पहला सप्ताह और ये एक किलोग्राम, तो ये पहला सप्ताह और एक किलोग्राम प्याज, दूसरा सप्ताह दो किलोग्राम प्याज, इसको यहाँ तक जाइए, इसको यहाँ तक ले जाइए, तो ये होगा दो और ये दो, तीसरा सप्ताह को आगे बढ़ाइए और तीसरे प्याज की मात्रा मतलब किलोग्राम को, तो यहाँ पे होगा ये तीन और तीन। चौथा को आगे बढ़ाइए तो यहाँ पे जाएगा और ये, फिर पांचवा को आगे बढ़ाइए तो यहाँ पे जाएगा, ठीक, ये पाँच और ये पाँच, यहाँ पे चार और ये चार। क्या किए हैं देखिए, एक को आगे बढ़ाए इधर से एक को तो यहाँ पे मिला, दो को आगे बढ़ाए और इधर से दो को, तीन को यहाँ से आगे बढ़ाए और यहाँ से तीन को, चार को आगे बढ़ाए और यहाँ से चार को, पाँच को आगे बढ़ाए और इस पाँच को, तो हमें इस बिंदु मिला। इस बिंदु को आप मिला दीजिए तो हमें फिर क्या मिलेगा, एक सरल रेखा मिलेगा। इस तरह से इसका Graph बन गया। अब हम यहाँ पे लेते हैं पैमाना। पैमाना क्या बताया हूँ मैं, एक्स अक्ष एक बड़ा खाना, बड़ा एक्स अक्ष एक बड़ा खाना, ठीक। तो एक्स अक्ष का अंतर क्या क्या है देखिए, दो और एक के बीच का अंतर कितना होगा, एक होगा, और ये क्या है, सप्ताह, ठीक। तो ये होगा एक सप्ताह, एक सप्ताह। फिर वाई अक्ष एक बड़ा खाना, एक बड़ा खाना, वाई अक्ष में किसको दर्शाया, किलोग्राम में, ठीक, प्याज की मात्रा, तो ये होगा एक किलोग्राम, ठीक। इसको ऐसे डिब्बे में बंद कर सकते हैं आप। ये दोनों के बीच का अंतर निकालते हैं, अधिकतम मान और न्यूनतम। तो यहाँ पे देखेंगे तो दो अधिकतम है, एक न्यूनतम है, तो दो में एक माइनस करेंगे तो एक, तो ये होगा एक किलोग्राम। इसमें भी दो अधिकतम है, एक न्यूनतम है, तो दो में एक माइनस करेंगे तो एक सप्ताह। इस तरह से बनाते हैं हम पैमाना। तो ये जो आलेख है वो प्याज की मात्रा और सप्ताह के मध्य खींचा गया आलेख है, तो इसे आप नोट कर लीजिए। फिर इसके बाद देखेंगे हम छठवां क्वेश्चन। ठीक, इसके बाद देखते हैं हम छठवां क्वेश्चन। छठवां क्वेश्चन की लंबाई बहुत अधिक है, इसलिए उसको मैं बोर्ड पे लिखा नहीं हूँ। क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, देखिए क्वेश्चन, ठीक, तो मैं पढ़ रहा हूँ, आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। तो चलिए क्वेश्चन क्या है देखेंगे। एक विज्ञान पत्रिका में छपे लेख के अनुसार किसी स्थान विशेष पर रहने वाले चींटियों की चाल पर तापमान का प्रभाव पड़ता है। यदि किसी स्थान पर रहने वाली चींटियों की चाल व उस स्थान के ताप के बीच संबंध को समीकरण S equal to T minus बीस बटे पाँच से प्रदर्शित किया गया हो तो T ताप अंश में व चाल सेंटीमीटर प्रति सेकंड है। चींटियों की चाल 25 अंश, 30 अंश, 35 अंश और 40 अंश रखते हुए तापमान व चाल में दर्शाने वाले संबंध को आलेख में प्रदर्शित कीजिए तथा निम्न प्रश्नों के उत्तर भी दीजिए। उसके बाद इसके अंदर में पांच क्वेश्चन दिया हुआ है, उसे मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ। तो जैसे ही हम Graph बनाएंगे फिर Graph को देख के क्या करेंगे, इसको हल करेंगे। तो इसमें मैं मेन चीज़ को लिखता हूँ, ठीक। क्वेश्चन हटा रहा हूँ मैं, अपना बुक देख लीजिए आप। हमको दिया हुआ है चाल व स्थान के बीच, मतलब चाल व ताप के बीच सम, समीकरण दिया हुआ है, तो उसको हम लिखेंगे हल करके। हल दिया है चाल का समीकरण, चाल का समीकरण S equal to D दिया हुआ है T minus twenty upon five, और ये किससे दर्शाना है हमें, चाल को, चाल को दिखाना है सेंटीमीटर प्रति सेकंड। ठीक, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, यहाँ पे सेकंड है उसको लिख लीजिएगा। अब हमको दिया हुआ है ताप, ताप को दिखाना है हमें अंश में, किसमें दिखाना है, अंश में। तो ताप का मान दिया हुआ है T equal to, T equal to दिया हुआ है पच्चीस अंश, तीस अंश, पैंतीस अंश और ये चालीस अंश हमें ताप का मान दिया हुआ है, अंश में दिया है। अब इस मान को हम रखेंगे और चाल का मान हम निकालेंगे। ठीक, बुक रख रहा हूँ मैं, अब देखेंगे इसको। चलिए देखिए, सबसे पहले आप ये निर्धारित कीजिए कि यहाँ पे स्वतंत्र चर कौन है और परतंत्र चर कौन है। तो यहाँ पे t का मान दिया हुआ है और s का मान दिया हुआ है। तो t के मान को जब हम यहाँ पे रखेंगे, t के मान को जब हम यहाँ पे रखेंगे तो वो मिलेगा हमें चाल का मान। T मतलब ये तापमान है, याद रखना, क्या है, तापमान है। ठीक, तो तापमान के मान को जब हम इसमें रखेंगे यहाँ पे, तब हमें S का मान मिलेगा। मतलब S किसके ऊपर निर्भर करता है, T के ऊपर। तो T स्वतंत्र है और S परतंत्र है, क्योंकि T का मान रखेंगे तभी हम S का मान निकाल पाएंगे। तो T स्वतंत्र चर है और S को कहेंगे हम परतंत्र चर। तो T को रखेंगे X अक्ष में और परतंत्र चर अर्थात S को रखेंगे हम Y अक्ष में। चलिए मान निकालते हैं। पहला T इक्वल टू पच्चीस पर, T equal to पच्चीस अंश, तो S का मान क्या मिलेगा, T का मान पच्चीस रखिए, पच्चीस माइनस बीस बटे पाँच। ठीक, पच्चीस में बीस माइनस करिए तो ये होगा पाँच बटे पाँच, अर्थात कटेगा तो क्या मिलेगा हमें S का मान वन। T का मान पच्चीस के बाद तीस अंश रखिए इसको, तो S का मान क्या मिलेगा, पच्चीस माइनस S का मान क्या मिलेगा, T के जगह रखेंगे हम तीस, तो होगा तीस माइनस बीस बटे पाँच बराबर तीस में दस माइनस बीस माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा दस बटे पाँच, अर्थात पाँच दूनी दस। तीसरा T का मान तीस के बाद पैंतीस अंश, T बराबर पैंतीस अंश, तो S का मान क्या मिलेगा, ये मिलेगा पैंतीस माइनस बीस बटे पाँच। पैंतीस में बीस माइनस करिए तो हमको मिलेगा पंद्रह बटे पाँच और पाँच तिया पंद्रह। ठीक, एक दो तीन ये सभी S के मान हैं। T का मान अब हम चालीस अंश रखते हैं, टी बराबर चालीस अंश, तो एस का मान क्या मिलता है, एस का मान मिलता है चालीस माइनस बीस बटे पाँच बराबर चालीस में बीस माइनस करिए तो ये होगा बीस बटे पाँच, काटिए इसको पाँच चौक बीस, तो एस का मान क्या मिला एक दो तीन चार। चलिए अब हम सीधा सीधा Graph बना लेते हैं इसके लिए। तो मैं ले लेता हूँ एक वाई अक्ष, ये वाई अक्ष ले लेता हूँ, वाई अक्ष, और दूसरा ले लेते हैं हम एक्स अक्ष। ठीक, अब ध्यान दीजिए एक्स अक्ष में किसको दर्शाना है आपको, स्वतंत्र चर। तो तापमान क्या है, स्वतंत्र है। तापमान में हम सेल्सियस लगाएंगे, अर्थात ये इस तरह से लगाएंगे। ठीक है, ताप है तो तापमान क्या क्या देखिए, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस। तो जीरो से हम इसको प्रारंभ करेंगे और ये होगा यहाँ पे पच्चीस, फिर ये तीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस और ये चालीस। ठीक, ये रख दिए हम तापमान के मान को। यहाँ पे रख सकते, लिख सकते हो आप तापमान। ठीक, इस तरह से तीर का चिन्ह दिखा देना। अब वाई अक्ष में हम किसको रखेंगे, टी का मान पच्चीस, तो एस का मान क्या क्या मिले देखिए, ये सभी एस का मान है एक दो तीन चार, तो इसको रखिए एक दो तीन और ये चार। ठीक, वाई अक्ष में दिखाएंगे हम एस को, एस क्या है, चाल है। ठीक, चाल किसमें दी है, सेंटीमीटर प्रति सेकेंड, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे हम, आप यहाँ पे अपने कॉपी में अच्छे से लिख लेना इसको, चाल सेंटीमीटर प्रति सेकेंड, और ये किसको इस तरह से तीर का चिन्ह बना लेना आप। अब चलिए Graph बनाना बहुत आसान है। पहला, जब तापमान पच्चीस अंश सेल्सियस था तो चाल कितना था, चाल कितना था, एक सेंटीमीटर प्रति सेकेंड। देखिए पच्चीस में इसका मान क्या मिला है, एक सेंटीमीटर, तो तापमान कितना है, पच्चीस अंश सेल्सियस। इसको आगे बढ़ाएंगे और तो क्या मिलेगा हमें, एक मिलेगा, तो एक वाला लाइन यहाँ तक है। ठीक, ये देखिए इस तरह से, तो हम एक में ले जाके उसको रख देंगे, तो यहाँ पे मिलेगा हमें एक बिंदु, इसका नाम दे देंगे हम पच्चीस एक्स का मान और वाई का मान ये वन। दूसरा, टी का मान तीस अंश, तो एस का मान दो अंश, तो तीस को आगे बढ़ाइए इस तरह से, Graph पेपर में बनाना है इसको ये, तो यहाँ पे एक बिंदु मिलेगा, बिंदु का नाम देंगे हम तीस अंश और ये दो, तीस और ये दो। तीसरा पैंतीस अंश, तो चाल का मान कितना मिला है, तीन, तो ये पैंतीस अंश सेल्सियस आगे बढ़ाइए और ये मिलेगा हमें तीन, तो यहाँ पे हमें मिलेगा ठीक पैंतीस और ये तीन। चौथा, चालीस अंश हमारा तापमान है, तो चाल कितना है, चार सेंटीमीटर प्रति सेकंड, तो चालीस को कहाँ तक ले जाएंगे, इस तरह से आगे बढ़ाएंगे और एक यहाँ तक जाएगा, ये चाल यहाँ तक पहुँचेगा चार तक, तो यहाँ पे होगा ये चालीस और ये चार। ठीक, अब हम क्या करेंगे, जो बिंदु मिला है उसे हम मिला देते हैं, तो इस तरह से मिलेगा ये। इसमें भी क्या मिला हमें, एक सरल रेखा मिला, तो हमें भी क्या मिला, इसमें एक सरल रेखा प्राप्त हुआ इस तरह से। ठीक, इसको आप मिलाना चाहते तो मिला सकते हैं यहाँ से। अब हम बनाएंगे इसके लिए पैमाना, तो पैमाना कैसे बनेगा इसका, पैमाना।
ठीक, पैमाना में एक्स अक्ष का देखेंगे हम तो इसको देखिए, इसमें निकालेंगे तो 25 में 0 अर्थात ये 25 माइनस जीरो मतलब 25 भी हो सकता है, और इसको भी निकाल सकते हैं हम 30 और 25 के बीच में, तो 30 और 25 के बीच में निकालेंगे तो हमें 5 मिलेगा, 35 और 30 के बीच में निकालेंगे तो 5 मिलेगा। तो इस वाले को हम लेते हैं, तो एक्स अक्ष का बड़ा खाना क्या होगा, एक्स अक्ष यहाँ पे पूरा लिख लेना, एक्स अक्ष एक बड़ा खाना कितना होगा, ये पाँच, पाँच अंश सेल्सियस। ठीक, तापमान किसमें है, डिग्री में है, किसमें है, डिग्री। ठीक, ये डिग्री सेल्सियस। अब वाई अक्ष का देखिए, वाई अक्ष मतलब ये चाल है, तो चाल सेंटीमीटर प्रति सेकंड में है, चाल का अंतर निकालिए, एक में जीरो माइनस करेंगे तो एक आएगा, दो में एक माइनस करेंगे तो एक आएगा, तो इसके बीच का अंतर कितना मिल रहा है हमें, एक। तो वाई अक्ष एक बड़ा खाना होगा, वाई अक्ष बराबर एक, ठीक, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, तो इसको हम लिख सकते हैं सेंटीमीटर प्रति सेकंड। ठीक, इसको आप अच्छे से लिख लेना। यहाँ पे देखिए, एक्स अक्ष एक बड़ा खाना पाँच अंश सेल्सियस, वाई अक्ष एक बड़ा खाना एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड। ठीक, सेंटीमीटर के बाद ऐसे बटे का चिन्ह लगाएंगे तो प्रति सेकंड में आ जाता है। इस तरह से हमारा Graph तैयार हो गया। अब इस Graph के आधार पर हम इन प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले पहला क्वेश्चन है, एक्स अक्ष पर कौन सा आंकड़ा चुना है आपने? तो एक्स अक्ष पर हमने तापमान का आंकड़ा चुना है, तो इसको लिख सकते हैं हम एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर तापमान मान का आंकड़ा है। ठीक, कौन सा आंकड़ा है? एक्स अक्ष पर तापमान का आंकड़ा है, ये पहला हुआ। दूसरा, वाई अक्ष पर कौन सा आंकड़ा चुना है? तो वाई अक्ष पर हमने चाल, चाल का आंकड़ा लिया है, तो इसको लिख सकते हैं हम वाई अक्ष पर, वाई अक्ष पर चाल, मतलब ये सेंटीमीटर प्रति सेकंड में लिए हैं, सेंटीमीटर प्रति सेकंड का आंकड़ा लिए हैं, का आंकड़ा है। ठीक, आंकड़ा है, आंकड़ा मतलब इस नंबर को ही हम आंकड़ा कहते हैं। ठीक, आंकड़ा है। तीसरा, एक्स और एक्स अक्ष और वाई अक्ष पर आंकड़े दर्शाने के लिए आपने क्या पैमाना चुना है? तो एक्स अक्ष के लिए हम यहाँ पे पाँच पाँच का अंतर लिए हैं। यहाँ पे देखिए, इससे पहले हम पच्चीस से पहले यहाँ पे बीस ले सकते हैं। क्या ले सकते हैं? बीस ले सकते हैं। बीस से पहले हम पंद्रह ले सकते हैं, पंद्रह से पहले दस, दस से पहले पाँच और पाँच से पहले जीरो। तो हम पाँच पाँच का आंकड़ा उसको मान के चलते हैं। तो एक्स अक्ष के लिए हमने पैमाना चुना है पाँच से पाँच डिग्री सेल्सियस का, और वाई अक्ष पर हमने पैमाना चुना है एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड का। तो इसको लिखेंगे हम एक्स अक्ष, ठीक, एक्स अक्ष और एक्स अक्ष का पैमाना, एक्स अक्ष का पैमाना, एक्स अक्ष का पैमाना कितना है, पाँच लिए हैं हम, पाँच डिग्री सेल्सियस, ठीक, पाँच डिग्री सेल्सियस। और वाई अक्ष का पैमाना क्या है, वाई अक्ष का पैमाना, वाई अक्ष का पैमाना देखिए एक है, तो हम इसको लिख सकते हैं एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड, प्रति सेकंड, ठीक। फिर तीस चौथा, जहां चींटियों की चाल दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर प्रति सेकंड है उस स्थान का तापमान बताइए। चींटियों की चाल दो दशमलव पाँच, ये दो है तो चाल हमारा ये है, तो चींटियों की चाल दो दशमलव पाँच मतलब दो और तीन के बीच में आएगा। दो दशमलव पाँच है चींटियों की चाल, तो दो और तीन के बीच में आएगा, मतलब यहाँ पे आएगा, ठीक। तब हमें उस स्थान का तापमान ज्ञात करना है, तो दो दशमलव पाँच, तो क्या करेंगे हम, एक और दो अंक, तो यहाँ पे पच्चीस और तीस के बाद तीस और पैंतीस के बीच का देखेंगे इसको, यहाँ पे दो दशमलव पाँच है तो इसमें क्या करेंगे हम, पच्चीस तीस मतलब दो अंक लेंगे तो तीस और पैंतीस के बीच का देखेंगे, तो इसको ऐसे आगे बढ़ाएंगे और इसको हम ऐसे आगे बढ़ाएंगे तो हमको जाके कहाँ पे मिलेगा, वो यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे होगा दो दशमलव पाँच चींटियों की चाल, तो तापमान यहाँ पे देखिए दो दशमलव पाँच, तो यहाँ पे क्या होगा, तीस और पैंतीस के बीच में कौन सा संख्या आएगा, तीस और पैंतीस के बीच की संख्या, ठीक, बीच में आएगा यहाँ पे तीस और पैंतीस के बीच में, तो तीस और पैंतीस के बीच में कितना होगा, बत्तीस दशमलव पाँच, वही होगा ना, तीस और पैंतीस के बीच में बत्तीस दशमलव पाँच, ठीक, तो इसमें होगा बत्तीस दशमलव पाँच तापमान होगा। तो उस स्थान का तापमान क्या होगा, तो चींटियों की चाल, इसको लिख सकते हैं हम, चींटियों की चाल कितना, दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर प्रति सेकंड, तो तापमान कितना होगा, तापमान, तो तापमान होगा तीस और पैंतीस के बीच में आएगा बत्तीस, बत्तीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस होगा। तापमान कितना होगा, बत्तीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस। लास्ट देखिए, यदि तापमान तीस अंश से चालीस अंश हो जाए तो चींटियों की चाल में कितना परिवर्तन होगा। तीस अंश से चालीस अंश, परिवर्तन मतलब होता है बड़ी राशि में से कम को माइनस करना। तो तीस अंश और चालीस अंश में देखिए, यह है तीस और यह है चालीस, तो चालीस को आगे बढ़ाएंगे तो हमको यहाँ पे y का मान क्या मिल रहा है, चार मिल रहा है, और तीस को आगे बढ़ाएंगे इस तरह से, ठीक, तो यहाँ पे हमको y का मान क्या मिल रहा है, दो, तो तीस में हमें y का मान मिल रहा है दो और चालीस अंश में हमें y का मिल रहा है चार, ठीक, ये चार और ये है दो, तो चार में हम दो को माइनस करेंगे, ठीक, परिवर्तन अर्थात अधिक से हम निम्न को माइनस करते हैं, ठीक, अधिक से कम, तो चार में दो को माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, दो मिलेगा। तो इसको लिख सकते हैं हम, तापमान तीस अंश से चालीस अंश हो तो चालीस अंश से तीस, ठीक, तो इसको उल्टा लेंगे तो चालीस अंश, चालीस अंश के लिए कितना है y का मान, चालीस अंश के लिए y का मान है चार, तो ये होगा चार। तीस अंश के लिए y का मान कितना है दो, तो ये होगा चार माइनस दो, और ये किस में है, सेल्सियस में है। चार में दो माइनस करिए तो दो अंश सेल्सियस होगा। कितना होगा, दो अंश सेल्सियस इसका आंसर होगा। ठीक, तो इस तरह से इस क्वेश्चन के साथ हम आज की क्लास को कंप्लीट करते हैं और नेक्स्ट क्लास में देखेंगे इसके आगे के क्वेश्चन को, क्योंकि इसके आगे का क्वेश्चन और हल करेंगे तो वीडियो की लंबाई बढ़ जाएगा, इसलिए हम छोटे-छोटे इसको पार्ट में बनाएंगे। तो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे सातवां नंबर के क्वेश्चन, इसके आगे का क्वेश्चन। तो वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और अपने फ्रेंड लोगों को शेयर भी कर दीजिए।